नमस्कार, आप देख रहे हैं NewsClick का Daily Round-up. आइए नजर डालते हैं आज के कुछ मुख्य खबरों पर। हमारी पहली खबर बिहार से। नीतीश की अगुवाई वाली कैबिनेट में कोई मुस्लिम नहीं, अल्पसंख्यक मतदाता चकित। Omar Abdulla, Mehbooba Mufti ने विपक्षी गठबंधन को Gupkar गैंग कहने पर अमित शाह को लताड़ा। केजरीवाल ने केंद्र से बाजार वाले इलाकों में लॉकडाउन लगाने का अधिकार मांगा। हमारी चौथी खबर तबलीगी जमात और मीडिया रिपोर्टिंग से। सुप्रीम कोर्ट ने कहा केंद्र के हलफनामे से संतुष्ट नहीं। हमारी पांचवी और आखिरी खबर कोरोना अपडेट से। देश में पिछले 24 घंटों में अड़तीस हजार छह सौ सत्रह नए मामले, कुल मामले नवासी लाख के पार। Nitish Kumar के नेतृत्व वाली कैबिनेट में मुस्लिम मंत्री की अनुपस्थिति ने कई लोगों को आश्चर्य में डाल दिया है, क्योंकि यह स्वतंत्रता के बाद पहला मौका है जब बिहार के सबसे बड़े अल्पसंख्यक समुदाय के किसी भी सदस्य को राज्य मंत्रिमंडल में शामिल नहीं किया गया। लगभग 12 करोड़ की राज्य की आबादी में मुस्लिम जनसंख्या 16.5% है। इस बार Nitish Kumar की नहीं, बीजेपी की सरकार है बिहार में, इसलिए एक भी मुसलमानों की मंत्रिमंडल में शामिल नहीं किया गया है। ये एक संदेश है मुसलमानों के लिए। ये बात पटना के बाहरी इलाके में स्थित फुलवारी शरीफ के रहने वाले अब्दुल रहमान ने राज्य में नई सरकार के गठन पर टिप्पणी करते हुए कहा है। रहमान उन हजारों मुसलमानों में से एक हैं जो नीतीश के नेतृत्व वाली नई एनडीए सरकार में इस समुदाय को दरकिनार करने के लिए इस राजनीतिक फैसले के मतलब पर चर्चा करने में व्यस्त हैं। Nitish Kumar बीजेपी की सहयोगी पार्टी जेडीयू के अध्यक्ष हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने मंगलवार को जम्मू कश्मीर के मुख्य धारा के राजनीतिक दलों पर निशाना साधते हुए उनके गठबंधन को घाटी में उथल-पुथल के दौर को वापस लाने वाला गिरोह बताया है। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्रियों Omar Abdulla और Mehbooba Mufti ने इस तरह की हताशा भरी टिप्पणी करने पर उनकी तीखी आलोचना की है। शाह ने अपनी कई ट्वीट्स के माध्यम से आरोप लगाया था कि जम्मू कश्मीर में क्षेत्रीय पार्टियों विदेशी ताकतों से हस्तक्षेप करने की मांग कर रही हैं। उन्होंने कांग्रेस पार्टी से इस मुद्दे पर अपना रुख स्पष्ट करने को कहा है। जम्मू कश्मीर के दोनों पूर्व मुख्यमंत्रियों Omar Abdulla और Mehbooba Mufti सहित क्षेत्रीय राजनेताओं ने उनकी जमकर आलोचना की है। मैं माननीय गृह मंत्री के इस हमले के पीछे की हताशा को समझ सकता हूं, क्योंकि उन्हें बताया गया था कि पीपुल्स अलायंस चुनाव का बहिष्कार करने की तैयारी कर रहा है। इससे बीजेपी और राजा की नवगठित पार्टी को बिना किसी चुनौती के जम्मू कश्मीर में जीत का परचम लहराने का मौका मिल जाता है।
उमर ने भाजपा मंत्री को जवाब देते हुए लिखा है कि हमने चुनाव न लड़ने की मेहरबानी नहीं की है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के वरिष्ठ नेता भारतीय जनता पार्टी पर उनके गठबंधन को गिरोह करार देने के खिलाफ भाजपा के पूर्वाग्रह की जमकर आलोचना की है। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने मंगलवार को केंद्र से बाजार वाले इलाकों में लॉकडाउन करने का अधिकार मांगा, जो कि कोविड 19 के हॉटस्पॉट बन सकने की आशंका है। साथ ही शादी समारोह में 200 लोगों के शिरकत करने के आदेश को भी वापस लेने का अनुरोध किया है। केजरीवाल ने मीडिया को ऑनलाइन संबोधित करते हुए कहा कि दिल्ली सरकार ने उपराज्यपाल को शादी समारोह में 200 की बजाय अब केवल 50 लोग की ही शिरकत करने की अनुमति देने के संबंध में एक प्रस्ताव भेजा है। उन्होंने कहा कि दिल्ली सरकार, केंद्र और सभी एजेंसियां राष्ट्रीय राजधानी में कोविड 19 की स्थिति को नियंत्रित करने के लिए दोगुना प्रयास कर रही हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि हम केंद्र सरकार को बाजार वाले इलाकों में लॉकडाउन लगाने का अधिकार देने के लिए एक प्रस्ताव भेज रहे हैं, जो कि कोविड 19 के हॉटस्पॉट बन सकते हैं। उच्चतम न्यायालय ने कोविड 19 महामारी का प्रकोप शुरू होने के दौरान राष्ट्रीय राजधानी में आयोजित तबलीगी जमात के समागम से संबंधित मीडिया रिपोर्टिंग से जुड़े सभी मामले में केंद्र द्वारा पेश हलफनामे पर अप्रसन्नता जाहिर की है और कहा कि टेलीविजन पर इस तरह की सामग्री से निपटने के लिए केंद्र को नियामक प्रणाली बनाने का विचार करना चाहिए। शीर्ष अदालत ने केंद्र को ऐसी प्रणाली बनाने और इस बारे में अदालत को सूचित करने का निर्देश दिया है। प्रधान न्यायाधीश एस ए बोबडे की अध्यक्षता वाली पीठ ने सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता से कहा कि पहले तो आपने उचित हलफनामे दाखिल नहीं किया और अब आपने ऐसा हलफनामा पेश किया है जिसमें दो महत्वपूर्ण सवालों के बारे में कुछ नहीं कहा गया। यह कोई तरीका नहीं है। शीर्ष अदालत ने कहा, हम आपके जवाब से संतुष्ट नहीं हैं। न्यायमूर्ति ए एस बोपन्ना और न्यायमूर्ति वी रामासुब्रमण्यम भी इस पीठ का हिस्सा थे। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार यानी 18 नवंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 38,617 नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में चार सौ चौहत्तर मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित चौवालीस हजार सात सौ उनतालीस मरीजों को ठीक भी किया जा चुका है और कुल एक्टिव मामलों में छह हजार पाँच सौ छियानवे मामले कम हुए हैं। देश भर में अब कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर नवासी लाख बारह हजार नौ सौ सात हो गई है, जिनमें से अब तक एक लाख तीस हजार नौ सौ तिरानवे मरीजों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार रिकवरी रेट में आज शून्य दशमलव शून्य नौ फीसदी की बढ़ोतरी के साथ रिकवरी रेट बढ़कर तिरानवे दशमलव पाँच एक फीसदी हो गया है। यानी अब तक कुल मरीजों में से तिरासी लाख पैंतीस हजार एक सौ नौ मरीजों को ठीक किया जा चुका है। देश में अब कुल एक्टिव मामलों की संख्या घटकर पाँच दशमलव शून्य एक फीसदी यानी चार लाख छियालीस हजार नौ आठ सौ पाँच हो गई है।
आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अब तक बारह करोड़ चौहत्तर लाख अस्सी हजार एक सौ छियासी सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से नौ लाख सैंतीस हजार दो सौ उन्यासी सैंपल की जांच बीते 24 घंटों में हुई है। आज के Daily Round-up में बस इतना ही। NewsClickin के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। NewsClickin देखने के लिए शुक्रिया।